आप लोगों को 13 जून 1999 तो याद ही होगा और कुछ लोगों के मस्तिष्क में तो ऐसा छपा होगा मानो कल ही की बात हो। मगर हम जैसे नौजवान जिनकी उम्र 20 से 25 साल के बीच है, उन्हें शायद ही इस बात का अंदाज़ा हो कि हम जो आराम से सो रहे हैं उसके लिए किसी 29 साल के जवान ने अपना बलिदान दिया था। तो चलिए आज हम जानेंगे इस वीर सपूत के बारे में। ये बात है साल 1999, कश्मीर घाटी बर्फ की चादर ओढ़े हुए थी और पाकिस्तान अपने सैनिकों की घुसपैठ कराकर कारगिल इलाके के सभी ऊंची चोटियों पर कब्जा जमा रहा था ताकि भारतीय सेना पर आसानी से हमला किया जा सके। भारतीय सेना ने इसका जवाब देने के लिए शुरू किया Operation Vijay, जिसके तहत सभी चोटियों को वापस कब्जे में लेना भारतीय रणबांकुरों की जिम्मेदारी थी। और इस युद्ध में भारत के कई वीरों ने अपना अपनी जीवन का बलिदान देकर तिरंगे को झुकने नहीं दिया। उन्हीं में से एक थे मेजर विवेक गुप्ता। जी हाँ, मेजर विवेक गुप्ता फौजी परिवार से थे। उनके खून में हीमोग्लोबिन की जगह बहादुरी दौड़ती थी। ये वो जाबाज जवान थे जिनके शौर्य और पराक्रम को सुनहरे अक्षरों से इतिहास में दर्ज किया गया है। कारगिल युद्ध की प्रथम पंक्ति में अमर बलिदानी मेजर विवेक गुप्ता का नाम बहुत ही गर्व के साथ लिया जाता है। मेजर विवेक गुप्ता को तोलोलिंग फतह करने का जिम्मा दिया गया था, जो बहुत ही कठिन खड़ी चढ़ाई पर थी और दुश्मनों की भारी गोलीबारी हो रही थी। इस सब के बावजूद भी मेजर विवेक गुप्ता का हौसला कम नहीं हुआ और इस कठिन चुनौती को सहर्ष स्वीकार किया। तोलोलिंग फतह करने के दौरान भारत के वीर सपूत मेजर विवेक गुप्ता को दो गोलियां लगी, फिर भी वह तोलोलिंग फतह किए और गोली लगने के बावजूद तीन दुश्मनों को मौत के आगोश में भेज दिए। मेजर विवेक गुप्ता ने अपने आखिरी ख़त में अपने पिता को लिखा और कहा, मुझे इस मिट्टी की सेवा का मौका मिला है, आपको मुझ पर गर्व होगा, मैं जल्द ही वापस आऊँगा। और वो अपनी आखिरी सांस तक देश की सेवा करते हुए तिरंगे में लिपटकर वापस आए। बहुत कम ही देश के वीर सपूत होते हैं जिन्हें तिरंगे का कफन नसीब होता है।
जब उनका पार्थिव शरीर दिल्ली पहुंचा तो उनके अंतिम दर्शन के लिए आम से खास लोगों की लंबी भीड़ जुट गई। हर कोई भारत के रणबांकुर, वीर सपूत और अपने नायक को अंतिम बार देखना चाहता था और सलाम करना चाहता था। मेजर विवेक गुप्ता की पत्नी कैप्टन जयश्री ने उन्हें गर्व और सम्मान के साथ रोती हुई आंखों से अपने अमर बलिदानी पति को आखिरी सलामी दी। जिसने भी यह दृश्य देखा, उनके आंखों से आंसू रुक ही नहीं रहे थे। रणभूमि में भारत की सेवा और पराक्रम, असाधारण वीरता दिखाने के लिए मेजर विवेक गुप्ता को मरणोपरांत Maha Vir Chakra से सम्मानित किया गया।